नमस्कार, Hindusthan Post में सभी दर्शकों का स्वागत है। मेरे साथ में रोहित वीडियोग्राफर है और आज मैं आपसे एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बात करने वाला हूँ। हमारा पड़ोसी देश जो pakistan है, ये एक शैतानी करतूत करने वाला देश है। कभी ऐसा देखने में नहीं आया कि pakistan के लोगों ने कुछ भला काम दुनिया के लिए किया हो। हमेशा चोरी चकारी करना यही इनका आज तक का चरित्र रहा है। इस चोरी चकारी की एक घटना 29 दिसंबर को पता चली। 29 दिसंबर को लंदन के heathrow airport में, जो लंदन का सबसे बिजी, दुनिया का सबसे बिजी एयरपोर्ट है, वहाँ पर एक pakistan से आई हुई कंसाइनमेंट पकड़ी गई। ये विमान ओमान एयर का विमान था जो मस्कत से आया था। इसके लगेज कंपार्टमेंट में इनको कुछ ऐसी आइटम्स मिली जिसमें uranium था। अब मैं आपको पहले ये समझा दूं uranium चीज़ क्या होती है। uranium ये एक ऐसा एलिमेंट है जिसका इस्तेमाल करके एटम बम बनाए जा सकते हैं। और केवल इतना ही नहीं, अगर शुद्ध uranium या uranium से आपको अगर थोड़ी देर के लिए भी एक्सपोज किया जाए तो उससे रेडिएशन सिकनेस जो होती है, बीमारी हो सकती है, जिससे कैंसर फैल सकता है। ये बहुत ही घातक एलिमेंट है। uranium एक एलिमेंट है जिसका नंबर 235 है। ये बहुत घातक है और जिसकी वजह से, अ, लाइफ लॉन्ग बीमारी हो सकती है और आदमी का जो, अ, ज़िंदगी है वो काफ़ी छोटी हो जा सकती है। अब ऐसे uranium को कोई ओपन में तो वैसे लेता ही, ले ही नहीं जा सकता। सारी दुनिया में इस पर प्रतिबंध लगा हुआ है। लेकिन पता चला कि pakistan से कुछ कंसाइनमेंट जो लंदन में किसी ईरानी व्यापारी फर्म को ये कंसाइनमेंट भेजी गई है और ये कंसाइनमेंट थी स्क्रैप मेटल की। अब इसमें दो चीज़ गौर करने लायक है। स्क्रैप मेटल मतलब भंगार, जो हमारे यहाँ ये नवाब मलिक मिनिस्टर जो पहले बिजनेस किया करते थे भंगार का, वही भंगार। अब इस भंगार को कभी किसी ने एयर फ्रेट से भेजा है क्या? भंगार तो चीज़ ही भंगार होती है, उसकी वैल्यू कम होती है, उसको इतने पैसे ब-, जमा करके एयर फ्रेट के तो पैसे ज़्यादा लगते हैं। तो ये भंगार जो है ये pakistan से निकला, ये पहुंचा ओमान में, ओमान में इसकी प्लेन चेंज हो गई और उसको ओमान एयर के प्लेन में डाल के ये गया लंदन। अ-, संयोग से उस समय लंदन में एक गो स्लो चल रहा था। आपको पता है uk में आजकल बहुत स्ट्राइक्स चल रही है, तो एयरपोर्ट स्टाफ का गो स्लो चल रहा था, तो स्टाफ भी बहुत ज़्यादा नहीं थे, लेकिन फिर भी इनके पास जो रेडिएशन जांचने की इक्विपमेंट होती है उसमें ये कंसाइनमेंट पकड़ी गई और अब उसको पुलिस ने हिरासत में ले लिया। वो स-, अच्छा, ये किसी पैसेंजर का बैगेज तो था नहीं, ये तो बैगेज में आई है। तो इन्होंने देखा इसको भेजना कहाँ है, तो वो ईरानी व्यापारी का भी नेम एड्रेस मिला। आगे क्या होगा वो तो लंदन और ब्रिटेन के जो, अ, एम आई सिक्स नाम के उनकी जो गुप्तचर संस्था है काउंटर टेररिज्म वाले, उन्होंने इस पे आगे काम करना है। लेकिन मैं आपको ये uranium के स्मगलिंग का और uranium के स्मगलिंग का pakistan से क्या रिश्ता है इसमें थोड़ा सा आपको समझाता हूँ, क्योंकि अक्सर ये नॉर्मल लोगों के दिमाग में ये चीज़ आ नहीं सकती।
uranium जो है, ये जब पहला एटम बम बना था तो उसके लिए बहुत ज़रूरी एलिमेंट था, मतलब इसके बगैर तो एटम बम बन ही नहीं सकता। अब ये जो बनाने का प्रोग्राम अमेरिका ने शुरू किया तो उनको यूरेनियम तो उनके पास था नहीं, तो ये कहाँ, तो सारी दुनिया में ढूंढा और पता चला कांगो जो देश है अफ्रीका में, अफ्रीका के पूरब की तरफ जो एक देश है कांगो, बहुत बड़ा देश है जिसका आज का नाम है ज़ाहिर। ज़ाहिर नाम के देश में उसके साउथ में एक जगह है जहाँ खदानें थी, जिस खदानों से उनको रेडियम मिला था उसी खदान से यूरेनियम भी मिला। उस खदान के जो एरिया है उसका नाम है शिंकन लोबो लोबवे। शिंकलोबवे ये एक फ्रूट का नाम है जो कांगो का फ्रूट होता है, जिसको उबाल के खाया जाता है। ये कटीला फ्रूट होता है, लेकिन इसको उबाल के जब बाहर रखो तो बिल्कुल जल्दी में ठंडा हो जाता है, लेकिन इसको खोल के जब अंदर का गूदा खाया जाता है वो बहुत देर तक बहुत गर्म रहता है। अगर खाने वाले ने सावधानी नहीं बरती तो उसका मुंह और जीभ जल जाती है। अब ये नाम इस खदान को क्यों रखा? क्योंकि इस खदान से जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट बाहर निकल रहे थे उसकी रेडियोधर्मिता इतनी स्ट्रांग थी कि वहां के सारे लोगों की तबीयतें खराब हो गई। और आज के दिनों तक इस खदान से ऊपर से एयरक्राफ्ट को जाना मना है, क्योंकि अगर एयरक्राफ्ट इस खदान के ऊपर से उड़ान करता है तो रेडियो एक्टिविटी की वजह से एयरक्राफ्ट की मशीनरी भी इफेक्ट हो जाती है। तो ऐसे जगह में ये इनको यूरेनियम मिला। उस यूरेनियम से इन्होंने दो एटम बम बनाए और 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी, जापान के दो शहर थे, उन पे उन्होंने एटम बम डाल दिया। इन एटम बम के धमाके से एक्चुअली अमेरिका युद्ध जीत गई। अब यह हुआ कि उन्नीस सौ बावन में एक क्रिश्चियन पैड्रे था, लूक गिलॉन उनका नाम था, ये कांगो में थे। इन्होंने कहा यार कांगो ने आपको इतना अच्छा यूरेनियम दिया जिसकी वजह से आप तो वर्ल्ड वॉर जीत गए, कांगो को कुछ इसका प्राइस देना चाहिए, कंपेंसेशन देना चाहिए। तो इन्होंने यूरेनियम से जनरेट होने वाली इलेक्ट्रिसिटी का एटॉमिक रिएक्टर कांगो में लगा दिया और उसमें चार बड़े-बड़े एटॉमिक रिएक्टर को फ्यूल तो यूरेनियम का ही चाहिए, तो चार बड़े-बड़े यूरेनियम की सरिये उसमें डाल दिए और उससे एक मेगावाट, छोटा ही रिएक्टर था, ज़्यादा नहीं था, और वो लगा दिया। उस समय जो कांगो के प्रेसिडेंट थे मोबुटू, वो बड़े खुश हो गए। उनके लिए ये एक बहुत बड़ी गौरव की बात थी कि सारे अफ्रीका में सबसे पहला atomic reactor power station Congo में लगा है। लेकिन जैसा अफ्रीका में हमेशा होता है, उसकी मेंटेनेंस तो हुई नहीं, कुछ दिन के बाद उससे पावर निकलना बंद हो गई। 1964 को उसको चेक करने के लिए अमेरिका ने कुछ लोगों को भेजा। उसने देखा कि चार में से दो सरिये नदारद है। सारी दुनिया डर गई कि ये यूरेनियम तो बम के लिए इस्तेमाल हो सकता है, ये गए कहाँ, इसको ढूंढा। तो इटली में एक ऑर्गेनाइजेशन थी, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने ये एडवर्टाइज किया था अपने नेटवर्क पे कि हम यूरेनियम बेचना चाहते हैं, किसको खरीदना है। तो इटाली के सीक्रेट पुलिस ने एक नया ग्राहक, जाली ग्राहक तैयार किया और उनको पकड़ लिया।
उनसे एक स्टिक, एक जो सरिया था वो बरामद हो गया, लेकिन चौथे सरिया का आज तक पता नहीं चला है। उसी समय लोगों ने ध्यान लिया था कि इसको ईरान भेजा गया है चुपके से, क्योंकि ईरान उस समय एटम बम बनाने की कोशिश में था। ये तो एक कहानी हो गई, यूरेनियम को कैसे चोरी किया जाता है। अब दूसरी कहानी यह है कि pakistan में एक बंदा था अब्दुल कादिर खान। ये बंदा इंडियन था, भोपाल में इसका जन्म हुआ। 16 साल की उम्र में 1964 में ये pakistan में चला गया और pakistan जाके माइग्रेट हो गया। काफ़ी मुस्लिम उस समय माइग्रेट हुए थे और बाद में ये मेटालर्जी सीखने यूरोप चला गया। और जब इसे पता चला, अच्छा उन्नीस सौ चौहत्तर में, 18 मई 1974 में इंडिया ने, भारत ने अपना पहला एटम बम विस्फोट किया इंदिरा गांधी के समय। तो उस विस्फोट विस्फोट के बाद pakistan सकते में आ गया कि अगर इंडिया के पास एटम बम है तो हमें भी बनाना है। उस समय pakistan के प्राइम मिनिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो थे। अब भुट्टो जी ने यह कहा कि हमें तो यूरेनियम लाना है, हमें एटम बम बनाना है। तो ये अब्दुल कादिर खान भुट्टो से मिला और उन्होंने भुट्टो जी को कहा कि मैं इसकी सारी सारा इंतजाम करता हूं, क्योंकि दुनिया की नज़र थी pakistan पे कि कोई भी ऐसा, अब इंडिया ने जब बना लिया, इंडिया ने बना लिया तो दुनिया को पता ही नहीं चला। तो अब वो बड़े गुस्से में थे कि pakistan भी कहीं ना बना ले। तो इसने कहा मैं सारा सामान चोरी चकारी से pakistan ले आता हूँ। और ये उस समय हॉलैंड में, एम्स्टर्डम में एक कंपनी में काम करता था, उसका नाम था यूरेनको। ये लोग यूरेनियम एनरिचमेंट की मशीनरी बनाते हैं। यूरेनियम जो मिलता है ना, वो नेचुरली मिलता है, वो बिल्कुल यूरेनियम के ऑक्साइड रूप में मिलता है। दो टन यूरेनियम ऑक्साइड आप खदान से निकालोगे तो उसमें से एक ग्राम शुद्ध यूरेनियम निकलता है। उसको शुद्ध करने की प्रक्रिया बड़ी ही पेचीदी और तकनीकी है। अब ये प्रक्रिया के कारखाने में ही काम करते थे मिस्टर कादिर खान, अब्दुल कादिर खान। तो इन्होंने वो सारे मशीनरी के ड्राइंग्स खुफिया तरह से फोटो कर लिए, उनको वो लेके गए सारे यूरोप में अपने पोजीशन का फायदा बना के उसके स्पेयर पार्ट्स मंगा लिए और pakistan में जाके कहूटा, जो pakistan का भारत से सटा हुआ एक मुल्क है, वहां पर इन्होंने pakistan न्यूक्लियर रिसर्च लेबोरेटरी करके एक आस्थापन, गवर्नमेंट आस्थापन शुरू किया और यहाँ वो एटम बम बनाने में जुट गए। 1973 में अब्दुल कादिर खान जब pakistan आए, उसके बाद से वो वापस नहीं गए, वो pakistan में ही रह गए और अपना एटम बम बनाने का सिलसिला शुरू किया। pakistan ने अपना एटम बम बना लिया, उसका विस्फोट भी, अच्छा इसके लिए उनको टेक्नोलॉजी तो थी नहीं, यूरेनियम चोरी करके ले आए, यूरेनियम एनरिचमेंट की भी चोरी करके ले आए। इनको नॉर्थ कोरिया ने एटम बम बनाने की टेक्नोलॉजी दी वाया चाइना, चाइना ने वाया नॉर्थ कोरिया दी और नॉर्थ कोरिया को pakistan ने मिसाइल बनाने की टेक्नोलॉजी दी। ऐसा सब चोरी चिकारे कार्यक्रम हुआ है। तो pakistan का एटम बम पूरी तरह से चोरी करके लाया हुआ है और अब्दुल कादिर खान ने इसके बाद में, अच्छा चोर तो चोर ही है, उचक्के भी थे ये लोग। ये अब्दुल कादिर खान ने उसके बाद में इसको ईरान में बेचने की कोशिश करी कि हम एक एटम बम आपको बना देते। ये ईरान के आयतुल्लाह खोमेनी से मिले, फिर जाके libya के मोहम्मद गद्दाफी से मिले और सबसे पैसे बटोरे। ईरान से उन्होंने तीस लाख डॉलर लिए थे, आधा इन्होंने रखा, आधा गवर्नमेंट को दिया, पता नहीं भुट्टो जी खा गए, कौन खा गया पता नहीं। ये प्रोग्राम चल रहा था पाकिस्तान पे। फिर अमेरिका की कड़ी नज़र पड़ी, उन्होंने ये सारा बंद करवाया और बाद में तो उन्होंने कहा अब्दुल कादिर खान को जेल में डालो, ये तो यूरेनियम का चोर है, ये तो एटम बम का एटमी चोर है। तो अमेरिका की तो नहीं सुनेंगे, ऐसा पाकिस्तान हो नहीं सकता। उन्होंने इसको जेल में डाला। अच्छा, जेल मतलब क्या है पाकिस्तान में? उसको एक बड़े पैलेस में रखा और कहा कि इसको हमने नज़र <clears throat> कैद जिसको कहते हैं, इसको हमने क्वारंटाइन में रख दिया है। लेकिन उसकी बड़ी मौज चलती रही, कोई प्रॉब्लम नहीं था उसको। जैसे अभी हाफिज सईद और मजूर मंजूर अजहर को भी जैसे, मसूद अजहर को भी जैसे डाला है, नाम के वास्ते जेल है, बढ़िया पैलेस में रहते हैं और सारी एक्टिविटीज इनकी चलती रहती है। ये 1921 में ये मर गया अब्दुल कादिर, तब तक इसने ये सब नालायकी चालू रखी थी और पाकिस्तान जहाँ जो भी चाहे पैसा दे उनको ये बेचने को तैयार था। अब लगा था लोगों को कि पाकिस्तान की ये नीयत अब कुछ सुधर रही है, इनके पास खाने को आटा नहीं है। आज के दिन में आज के पाकिस्तान के पास खाने को आटा नहीं है, लेकिन एटम बम है। आटा और एटम बम में इन्हें एटम बम में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है और वो ये एटमी जो टेक्नोलॉजी है ये लोगों को बेचना चाहते हैं, अपने पास का यूरेनियम भी स्मगल करके लोगों को बेचना चाहते हैं। वो यूरेनियम इन्होंने बेचने की नई प्रोग्राम इन्होंने शुरू किया है। लेकिन आप देखो इसमें एक प्रॉब्लम और भी है, ये लगेज में इन्होंने यूरेनियम डाल दिया। अब मैंने आपको बताया यूरेनियम से रेडिएशन सिकनेस होती है। अब वो लगेज को हैंडल जो करते थे या ऊपर पैसेंजर बैठे थे, क्या पता उनमें अभी भी रेडिएशन के इफेक्ट आ गए हो इस यूरेनियम की वजह से। पाकिस्तान को तो फर्क नहीं पड़ता, उनको क्या कितने लोग मरे कितने जिए, इनको तो अपने पैसे चाहिए। तो इस पे अभी इंटरनेशनल कम्युनिटी ने कुछ डिसीजन लेना है कि इस पाकिस्तान का जो इस्टेब्लिशमेंट है, सारे चोर उचक्के जो बैठे हुए हैं वो दुनिया को खतरे में डाल रहे हैं, कुछ न कुछ एक्शन इस पे लेना पड़ेगा। इंग्लैंड की एम आई सिक्स जो गुप्तचर एजेंसी है, उन्होंने कहा है शायद इन्होंने ये सारा प्रोग्राम इसलिए किया है कि ये हमारी टेस्ट करना चाहते हैं कि हम इनको पकड़ पाते हैं या नहीं। पता नहीं इसके पहले कितना यूरेनियम इन्होंने भेजा है, क्योंकि अभी जो यूरेनियम भेजा है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा क्वांटिटी पता नहीं शिप से भेज रहे हो। तो सारे दुनिया को चौकन्ना होना है, इन नालायकों पे नज़र रखनी है, क्योंकि इससे दुनिया की शांति सुख सुविधा सारी संकट में आ सकती है। इंडिया का खाली बात नहीं है ये, ये खाली भारत की बात नहीं है, ये सारी दुनिया की बात है। ये <clears throat> किस्सा आप तक पहुंचे इसलिए मैंने इतना सारा आपको बताया, इतना सारा इतिहास आपको समझाया। अगर ये इतिहास आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए कीजिए। ये जो आप देख रहे हैं इसको अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से शेयर कीजिए। बेल आइकॉन अगर आपने Hindusthan Post का अब तक दबाया नहीं है तो उसको दबा दीजिए, तो नए नए इसी टाइप के वीडियोस इसकी इत्तला आपके पास हम पहुंचाते रहेंगे। नमस्कार और धन्यवाद।